हेलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है what is bookmark and how to use it. जी हाँ, BOOKMARK क्या होता है और इसका यूज़ कैसे करते हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है आज के इंटरनेट की दुनिया में करोड़ों वेबसाइट्स हैं और हम कई वेबसाइट्स यूज़ करते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ वेबसाइट जो हमने कभी यूज़ किए हैं अचानक से हमें उसकी ज़रूरत पड़ जाती है, लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है, उस वेबसाइट्स का नाम याद नहीं आता है, उस वेबसाइट्स का जो लिंक याद नहीं आता है, उसका यूआरएल नहीं याद आता है। तो ऐसे में हम चाह कर भी अपना काम नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे प्रॉब्लम से बचने के लिए ही हम इसका यूज़ करते हैं और ये BOOKMARK जो है इसी वर्क के लिए बनाया गया है, इसी फिनोमिनन के बनाया गया है, बनाया गया है। क्लियर है? तो फर्स्ट आपको इस थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा ये सारे प्रोसेस। मैं धीरे-धीरे एक-एक चीज़ को डिस्क्राइब करके बताते चलूँगा, प्लीज़ ध्यान से इस प्रोसेस को देखिएगा एंड ये बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है आपके लिए। क्लियर है? तो चलिए अपना ये प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। सो, दोस्तों, सबसे पहले बात, दोस्तों मान लेते हैं कि हमने कभी, मैंने कोई वेबसाइट यूज़ किया, किसी फ्रेंड ने मुझे बताया कि भाई एक ऐसा वेबसाइट भी है जहाँ पे मुझे फ्री में मैं सॉफ्टवेयर को अपलोड कर सकता हूँ अपने सिस्टम पे। तो मैंने पूछा क्या है नाम है, उसने बोला कि भाई file hippo, file hippo, okay. और मैंने इसको क्लिक किया। अब आप यहाँ पे देखेंगे जैसे मैंने फाइल हिप्पो यहाँ पे क्लिक किया तो फाइल हिप्पो नाम का यहाँ पे एक पेज, यहाँ पे मतलब उस वेबसाइट का एक पेज यहाँ पे खुल गया। क्लियर है? ये देखिए इतना बड़ा लिंक है यहाँ पे, देखिए ये यूआरएल इसका इसका। अब यानी मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा और इन फ्यूचर हो सकता है मुझे कभी इसकी ज़रूरत पड़ जाए। तो अब मेरे पास क्या रास्ता है, या तो मैं इसको क्या करूं, कहीं लिख कर रख लूं, या फिर इसको कहीं मैं कॉपी करके रखूं किसी फ्रेंड से, या इसको मैं मेमोराइज कर लूं। तो क्या ये पॉसिबल है कि मैं इसको लिख कर मैं रखूंगा तो मेरे पास सिक्योर रहेगा, या मैं इसको मेमोराइज याद करके मैं इसको रख सकता हूं क्या? कभी पॉसिबल नहीं है। तो ऐसे प्रॉब्लम से बचने के लिए हम फिर BOOKMARK का यूज़ करते हैं। BOOKMARK का यूज़ करने से आपको इन सारे चीज प्रॉब्लम से निजात मिलने वाली है, क्योंकि अब आपको उस वेबसाइट का नाम याद करने की ज़रूरत नहीं है, उस वेबसाइट का इतना बड़ा लिंक याद करने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर है? चलिए आप अब चलते हैं कि BOOKMARK का यूज़ कैसे करते हैं। दोस्तों, जहाँ पे आपको यूआरएल दिखता है, ये इस लाइन के लास्ट में ही देखोगे यहाँ पे आपको आप इस स्टार दिखेगा, दिख रहा है आपको? और देखिए यहाँ पे लिख रहा है BOOKMARK दिस टैब। तो अब ये कहता क्या है कि इस टैब को आपको पूरा का पूरा BOOKMARK में ऐड करना है। ठीक है, आपने इस पे जैसे ही क्लिक करोगे ये देखिए ब्लू कलर का हो गया, हो गया। अब यहाँ पे ये आपसे परमिशन मांग रहा है कि भाई ठीक है, अगर आपको इसको BOOKMARK में ऐड करना है तो उसको डन कीजिए। तो मैंने क्या किया, इसको मैंने डन किया, हो गया डन। मतलब क्या हुआ, अब ये इतना बड़ा जो लिंक है, इतना बड़ा जो इसका यूआरएल है, ये मेरे BOOKMARK के डिक्शनरी में ऐड हो चुका है। मान लीजिए इन फ्यूचर सपोज that मैं यहाँ पे फिर से वापस गूगल लिखता हूँ, मैं अपना काम किया, BOOKMARK मैंने उस फाइल को हटा दिया, उस वेबसाइट को हटा दिया, काम खत्म हो गया, मैं अपना काम कर रहा हूँ। मान लीजिए छः महीने बाद अचानक से मुझे ज़रूरत पड़ा कि वापस मुझे किसी सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ी और मुझे ये याद है कि आ, मैंने ऐसा कभी एक सॉफ्टवेयर का ऐसा वेबसाइट यूज़ किया था, लेकिन मुझे उसका नाम नहीं याद है, मुझे उसका लिंक याद नहीं है, तो मैं क्या करूँगा। लेकिन मुझे ये याद है कि मैंने उसको अपने वेब BOOKMARK में ऐड कर रखा है। तो देखिए अब क्या होने वाला है, मैं वहाँ यहाँ पे BOOKMARK पे जाने के लिए कैसे कैसे देखा जाता है, ये तो BOOKMARK में ऐड करने के लिए। अब जो आपने BOOKMARK में ऐड किया है उसको देखते कैसे हैं, वो प्रोसेस समझिए। आपको वापस उसी लेन में, यानी जहाँ पे यूआरएल होता है इसी लेन में, इस स्टार के बाद एकदम लास्ट में जाएंगे तो यहाँ पे देखिएगा आपको तीन डॉट्स दिखेंगे। दिखा है यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ customize, customize and control Google Chrome. आपको इसी पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपको देखिएगा यहाँ पे जैसे आएंगे तो यहाँ पे BOOKMARK दिखेगा, दिख रहा है आपको फ्रेंड्स। जैसे आप BOOKMARK पे आओगे तो आपको बस थोड़ा सा आप, क्योंकि बट नेचुरल है, आपको नाम तो देखते ही समझ में आ जाएगा कि यही होगा। देखिए यहाँ पे लिखा भी है file hippo dot com download free software. आपने क्या किया, इस पर क्लिक किया और जैसे ही क्लिक किया देखिए वो पेज फिर से आपके सामने आके खुल गया। यानी आपको वो पेज को याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, वो वेबसाइट याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, आपने बस उसको याद क्लिक किया और सीधे आपके सामने खुल कर आ गया। अब आपको जैसे भी ज़रूरत है, जो भी सॉफ्टवेयर की ज़रूरत है, यहाँ से आप अपलोड कर सकते हैं। क्लियर है? तो ये इसका बहुत बड़ा बेनिफिट हुआ कि आपको कहीं लिख कर रखने की ज़रूरत नहीं पड़ी। यानी छः महीने बाद मुझे इस वेबसाइट की ज़रूरत पड़ी तो मेरे इस BOOKMARK लिस्ट में था और मैं तुरंत उस पर गया और मैंने उसको क्लिक करके अपना काम कर लिया। ये इसका बेनिफिट है BOOKMARK का। फॉर एग्जाम्पल मैं दूसरा एग्जाम्पल आपको लेकर बताता हूँ। सपोज that फिर मैंने छः महीने बाद फिर मुझे अचानक जरूरत पड़ गया कि भाई मुझे कुछ एडिटिंग करनी थी अपने फोटोग्राफ में, तो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ लिखा रिमूव बैकग्राउंड फ्रॉम इमेज, तो मैंने इसको लिखा और देखिए यहाँ पे ये आ गया, इसका पेज खुल गया यहाँ पे। और फिर मुझे ऐसा लगा कि इन फ्यूचर भी कभी इसका यूज़ पड़ सकता है और इसका नाम याद कौन करेगा, इसको कहाँ लिख कर मैं रखूँगा, किससे मैं पूछूंगा। तो इस प्रॉब्लम से बचने के लिए मैंने क्या किया, इसको BOOKMARK में ऐड किया। क्योंकि देखिए ये ऑलरेडी मेरे BOOKMARK में ऐड है, ये ब्लू कलर का दिख रहा है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैं यहाँ पे इसको, यानी ये देखिए यहाँ पे ब्लू कलर का शो करने का मतलब क्या है, ये आपके BOOKMARK में ऐड है। अब मैं क्या करूँगा, सीधे यहाँ पे जाता हूँ, ठीक है ना, BOOKMARK में जाऊंगा और यहाँ पे देखिए remove background image from image, okay, that is मैंने यहाँ पे इसको क्लिक किया, this is वापस ये पेज, ये देखिए वो पेज यहाँ पे खुल के आया हुआ है, सेम वही पेज ही है क्योंकि सेम वो मेरे भी पहले से ऐड था। दूसरा कुछ हम करते हैं, मान लेते हैं कि मुझे यहाँ पे यूट्यूब स्टूडियो, मुझे यूट्यूब पे कुछ काम करना था, तो मैंने यूट्यूब स्टूडियो करके यहाँ पे ये देखा, तो मुझे लगा कि ये आगे चल, अब देखो आगे चल के इसका मुझे और यूज़ कर पड़ सकता है। अब आप इसका लिंक देख रहे हो, ये कितना लंबा है, क्या मेरे लिए याद करना पॉसिबल है? नहीं। इसको लिख कर रखना पॉसिबल है कहीं रख के? हो सकता है लिख कर रख भी लूँ तो मैं भूल जाऊँगा, छः महीने सात महीने बाद जब भी इसका ज़रूरत पड़ेगा तो मुझे याद भी नहीं आएगा। और एक चीज़ आप ये देख सकते हैं, देखिए अभी तक जो मैं जब इसको कर रहा था तो यहाँ पे ये ब्लू कलर का दिख रहा है, क्यों? क्योंकि ये मेरे BOOKMARK में ऐड है, लेकिन ये जो है ये मेरे BOOKMARK में ऐड नहीं है। तो मैं क्या करूँगा, वापस इसको मैं BOOKMARK में ऐड करूँगा, परमिशन मांग रहा है, मैं इसको डन कर दिया, क्लियर है। अब ये मेरे BOOKMARK में ऐड हो चुका है। अब छः सात महीना, साल भर, दो साल बाद भी अगर मुझे इस WEBSITE की ज़रूरत पड़ेगी तो बस मुझे इतना पता होना चाहिए कि भाई इसका क्या काम था। मैं क्या करूँगा, मुझे अचानक ज़रूरत पड़ी, यार मुझे यूट्यूब स्टूडियो जैसा कुछ काम था, मैं छः महीने पहले, साल भर पहले किया था, मैंने शायद इसको BOOKMARK में, अपने BOOKMARK में तो रखा हुआ है। तो मैं क्या करूँगा, वापस यहाँ जाऊँगा, BOOKMARK पे क्लिक करूँगा और फिर यहाँ पे मैं देखूँगा, देखिए यूट्यूब स्टूडियो दिख गया, यहाँ पे क्लिक करूँगा। जैसे ही करूँगा देखिए पेज वापस खुल गया। यानी इतना बड़ा मुझे लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ी, इतनी बड़ी WEBSITE के नाम लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ी, यूआरएल जो भी है मुझे ये लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ी, तुरंत मेरे सामने आ गया। अब आप ये देख रहे होंगे यहाँ पे ब्लू कलर का शो कर रहा है, मतलब ये मेरे BOOKMARK में ऐड हो चुका है। क्लियर है दोस्तों? तो this is the basic concept of bookmark. मैं फिर से एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ, BOOKMARK का यूज़ हम उन वेबसाइट्स का आ, का नाम सेव करके रखने में यूज़ करते हैं जिनका यूज़ हमें इन फ्यूचर, जो हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, जिनका यूज़ हम इन फ्यूचर में कभी कर सकते हैं, या जिनका लिंक या जिनका WEBSITE का नाम लिखकर रखना बड़ा मुश्किल है, या जिनको याद करना बड़ा मुश्किल है। तो ऐसे में चाहे छोटे WEBSITE हो, बड़े WEBSITE नाम हो, कोई भी हो, अगर आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो उसको आप अपने यूआरएल में ऐड करके अपने सिस्टम में रख सकते हैं। साल के बाद, साल भर बाद, दो साल, तीन साल बाद कभी भी आपको उसकी ज़रूरत पड़े, क्योंकि वो आपके सिस्टम में यूआरएल में ऐड हो चुका है, तो आप कभी भी उसका यूज़ कर सकते हैं। क्लियर है?
Thank you. अब आइए दोस्तों थोड़ा सा एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, यूआरएल अभी तक मुझे अपने BOOKMARK में मैंने क्या ऐड किया है मुझे बार बार वो प्रोसेस करना पड़ा था। मुझे क्या प्रोसेस करना पड़ा था, यानी BOOKMARK में कौन कौन से WEBSITE ऐड हैं मुझे वो देखने के लिए क्या करना पड़ रहा था, उसके लिए मुझे पहले यहाँ पे जाना पड़ रहा था, ये थ्री, थ्री डॉट्स जहाँ पे हैं इन पे क्लिक करो, उसके बाद से BOOKMARK में आओ और फिर मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ा था, इसको देखना पड़ा था। लेकिन दोस्तों इसका भी एक और शॉर्टकट है, अगर आप चाहते हैं कि ये जितने भी WEBSITE हैं ये इतने लंबे प्रोसेस आपको देखना ना पड़े, तो आप एक काम कर सकते हैं, इसको आप अपने सिस्टम पे शो कर सकते हैं। कैसे करते हैं, आपको देखिए कुछ नहीं करना है, देखिए यहाँ पे शो BOOKMARK बार दिया हुआ है, मैंने यहाँ पे हाइड रखा हुआ है, इसलिए आपको यहाँ पे ये दिखेगा, यहाँ पर this place at this place. आप चाहते हो कि नहीं मैं अपने जितने भी BOOKMARK हैं वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे मेरे सिस्टम पे दिखे, तो आपको बस इस पर क्लिक कर देना है, शो कर देना है, ठीक है। अब आप देखेंगे आपके BOOKMARK में जितने भी WEBSITE आपने ऐड कर रखे हैं वो यहाँ दिखेंगे और यहीं से आप डायरेक्ट वहाँ तक पहुँच सकते हैं, ठीक है। दिस इज, यहाँ पे देखिए ये सारी चीज़ दिख रही है, ओके। तो BOOKMARK में अपने WEBSITE को देखने के दो तरीके होते हैं, या तो आप उसको शो कर देंगे तो वो आपको सीधे कहाँ दिखेगा, अपने सिस्टम पे दिखेगा, नहीं तो अगर आप उसको हाइड कर देते हैं, मोस्टली लोग हाइड कर देते हैं, मैंने यहाँ पे हाइड कर दिया, तो फिर वापस क्या करना होगा, थ्री डॉट्स पे जाना होगा, यहाँ पे BOOKMARK पे जाइए और BOOKMARK से सीधे जिस पे भी आपको क्लिक करना होगा आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको अपना वो WEBSITE दिख जाएगा। क्लियर है? आई थिंक सो आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा दोस्तों। ये आ, सभी के लिए, हम सभी के लिए बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इन फ्यूचर कभी भी किसी भी WEBSITE की ज़रूरत पड़ सकती है और ऐसे वेबसाइट्स जिनको हम लिख कर नहीं रख सकते हैं या जो भी चीज़ें किसी का भी WEBSITE, क्योंकि इनको मेमोराइज करना बड़ा मुश्किल है, ठीक है। तो हम उन सारे WEBSITE को हम लिख कर अब नहीं रखेंगे, उनको हम कहीं मेमोराइज नहीं करने की ज़रूरत है। आपको सिर्फ किसकी ज़रूरत पड़ेगी, BOOKMARK की। आप एक बार BOOKMARK कर दीजिए, वो आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाएगा, मतलब वो आपके सिस्टम में आ, सेव हो जाएगा। फिर आपको जब भी ज़रूरत पड़े, दो साल बाद, तीन साल बाद, आप वहाँ से भी उसको यूज़ निकाल के यूज़ कर सकते हैं। Okay friends, I hope so आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। So thanks for watching this video and please इसको खुद यूज़ करिए, खुद आ, इसको प्रैक्टिस करिए, फ्रेंड्स को भी बताइए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है सभी के लिए। So please like this video, share this video, comment on this video, and please if could possible so please suggest to your friends also for the subscribe, uh, subscribe. So thanks for giving your precious time guys. Wish you all the best and wish you good luck. Take care yourself and have, have a nice day. Take care. Bye.